हेलो तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल पर। होप आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो अपना मैच रहेगा Kolkata vs Punjab किंग्स के बीच में। आप कैसे कुछ इस मैच के रिलेटेड सारी चीज़ें रहती है, क्या प्रेडिक्शन है, क्या आज के लिए जो मैं बोलूँगा ग्रैंड लीग के जो पिक्स है वो निकल कर आते हैं, तो सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखना है, आखिर तक देखोगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी एंड साथ ही साथ एक बेहतर फैंटेसी की टीम भी बना पाओगे। और बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, सब चीज़ें आपको वहाँ मिल जाते हैं, तो मिस बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। अब अगर यहाँ की बात करें तो भाई यहाँ पर आपको पता है कोलकाता ग्राउंड है, चेज करना पसंद रहता है। 83 मैचेस में 48 जो मैचेस है वो चेज करने वाली टीम में जीते। अब अगर हम पिछले 4-5 मैचेस की तरफ ध्यान दें जो इस आईपीएल में हुए हैं अभी तक, तो आपको ना 2-3 मैच ऐसे दिखेंगे भाई जो हाई स्कोरिंग है, जैसे कि देखिए 228 बना, 204 बना, यहाँ पर 235 बन गया था। अब 29 अप्रैल को जो मैच है जो सबसे रिसेंट है उसमें 179 बना था और जीटी ने बड़ी आसानी से चेज कर दिया था उस टारगेट को। 18 ओवर से पहले 180 बना दिए थे, वो भी सिर्फ 3 विकेट खोकर। तो एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि भाई ईडन गार्डन्स इस बार रन भर के बन रहे हैं, तो 200 आज भी बन सकता है अगर ठीक ठाक बैटिंग हुई तो, ठीक है, तो 200 आज भी बन सकता है। अब विकेट की बात करते हैं, विकेट कैसे गिरते हैं, तो देखो भाई ये वाला जो मैच है ना, एक ये 12 विकेट है, बाकी सब में आपको यहाँ 6 विकेट देखने को मिलते हैं, यहाँ 3 और यहाँ 3 विकेट, क्योंकि मेन चीज़ स्पिनर क्या आती है, पेसर तो चलो अपन फिर भी रख लेते हैं, क्योंकि पेसर तो भाई खराब से खराब पिच पर भी ठीक ठाक विकेट निकाल सकते हैं, ठीक है, कि उनको डेथ में आके विकेट मिल जाते हैं, शुरुआत में तो नहीं मिलेंगे पिच की वजह से, डेथ में आकर तो विकेट उनको मिल सकते हैं, तो पेसर तो फिर भी रखेंगे। बात है स्पिनर की, स्पिनर यहाँ पर देखो 2 मैच में 3-3 विकेट है, इतने कम मतलब, और एक मैच में 6 और एक मैच में सीधे 12 विकेट निकाल दिए थे इधर इन्होंने आरसीबी के अगेंस्ट में। तो इसको हम छोड़ देते क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा विकेट गिर गए थे, आरसीबी जो कर दी थी वहाँ पर। बट ओवरऑल अगर यहाँ पर देखा जाए तो आपको 4 से 5 विकेट जहाँ तक मैं मानता हूँ स्पिनर के देखने को मिल जाएंगे। अब कौन से स्पिनर काम आएंगे वो आगे देखेंगे, और एक बार मैं आपको टोटल भी बता देता हूँ कि भाई किस इनिंग में कितने विकेट्स गिरे हैं। तो 24 विकेट स्पिनर के, 26 विकेट आपको पेसर्स के देखने को मिलते हैं, जिसमें कि 8 विकेट स्पिन के फर्स्ट इनिंग में, बट 16 विकेट स्पिन के सेकंड इनिंग में गिरते हैं यहाँ पर, ठीक है। सेकंड इनिंग में 16 विकेट है, हालांकि ये वाला ना 16 विकेट इस वजह से भी थोड़ा है कि 9 विकेट उस दिन एक ही आ, इस वाले मैच में एक इनिंग में आ गए थे सेकंड वाली में। बाकी फिर भी सेकंड इनिंग में यहाँ पर विकेट्स ठीक ठाक रहते हैं, तो मिस नहीं करने स्पिनर्स आज के लिए। बाकी पेसर्स भाई अपना बराबर करते चलते हैं, पेसर अपना बराबर बराबर चल रहे हैं। नेक्स्ट निकल कर भाई कोलकाता की तरफ से जो प्लेइंग 11 रह सकती है, तो प्लेइंग 11 की बात करें तो जैसन रॉय, गुरबाज जो ओपन किए थे लास्ट मैच में, उसके बाद वेंकटेशन, नीतीश राणा, रिंकू सिंह है, रसल, नारायण अरोड़ा, शार्दुल ठाकुर, हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती। तो ये है कोलकाता जो भाई पिछले मैच में खेली थी।
अब वहीं पर अगर बात करें इनके कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स की जो बन सकता है आज के लिए, रोहित अभी के लिए ठीक फॉर्म में चल रहा है। गुरबाज देखो, गुरबाज मैं क्यों बोल रहा हूँ कि इतना ज़्यादा इस साल ना कंसिस्टेंट नहीं दिख रहा, मतलब अगर आप कुछ ये मैचेस देखो तो भाई हर मैच में कुछ ना कुछ रन्स है। और एक बार आप यहाँ से देखना शुरू करो, 81 बनाए, अगले मैच में पहली बॉल पर आउट हो गया ये, ये भी नहीं कि 10-15 बॉल कुछ खेल कर जाए, पहली बॉल पर यहाँ आउट हुआ, यहाँ जीरो बना, यहाँ आठ बने, एक बीच में इनिंग वो खेल दी थी 81 रन की। तो गुरबाज ले सकते हो क्योंकि और कोई बेहतर ऑप्शन विकेट कीपर ऑप्शन में है नहीं एक तरीके से। प्रभ सिमरन है, वो वैसे ही हिट और मिस टाइप रहता है, वो भी चला तो चला, नहीं तो भाई जीरो पर चला जाता है। दोनों ही विकेट कीपर ऐसे हैं, बट ज़्यादा भरोसेमंद है अभी के लिए गुरबाज क्योंकि इससे बेहतर है, तो गुरबाज ले सकते हो। बाकी रॉय अपना रहेगा ही। वेंकटेश अय्यर और बहुत ज़्यादा रन नहीं बना रहा। अगर मैं ये 83, 104 को छोड़ दूँ तो कहीं पर भी ज़्यादा रन वेंकटेश अय्यर की तरफ से देखने को मिले नहीं है। मैंने पिछले दो मैच में 11 और 7 बनाए, तो अगर ड्रॉप करके रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। आ, बाकी उसका नीतीश राणा अपना मस्ट रहेगा, नीतीश राणा ज़्यादा ठीक दिख रहा है, ठीक है, कभी कभार बॉलिंग भी करा जाता है, हालांकि आज तो नहीं कराएगा, बट कराने के एक चांस रहते हैं, कोई एडवांटेज मिल जाता है राणा के साथ में। बाकी रिंकू सिंह लगातार रन बना रहे, देखो वेंकटेश अय्यर या रिंकू सिंह किसी एक को ही ले पाओगे तो देखो वेंकटेश अय्यर अभी के लिए कि भाई कभी चल रहा है कभी नहीं चल रहा है, बट रिंकू सिंह हर मैच में आपको कुछ ना कुछ जो पॉइंट्स है वो अभी इस साल दे के जा ही रहा है, कुछ ना कुछ तो भाई 20 रन तो बना ही जाता है बंदा, ठीक है। बाकी आंद्रे रसल अभी के लिए बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे रहा है पिछले दो मैचेस में, सीवीसी ऑप्शन बनने वाला है। सुनील नारायण भगवान भरोसे मान सकते हो, एक मैच में विकेट लिया फिर उसके बाद अगला ही मैच विकेटलेस चला गया था। वैभव अरोड़ा 2 विकेट इन्होंने निकाले, शार्दुल ठाकुर 2 विकेट इनके नाम रहे, और उसके बाद में हर्षित राणा और चक्रवर्ती है। चक्रवर्ती ले सकते हो, इस पिच पर चक्रवर्ती का जो रिकॉर्ड है वो काफ़ी सही है। दूसरा बॉलर जो आप लोगे वो इन तीनों में से किसी एक को पिक करना है। आप सेफ जाने के लिए तो ठाकुर है, और अगर रिस्क लेना हो तो उस केस में वैभव अरोड़ा के साथ में आप जा सकते हो, ठीक है। देन आते हैं नेक्स्ट निकल कर भाई हमारे कोलकाता के जो कुछ प्यारे प्यारे बेंच प्लेयर हैं, ठीक है। तो बेंच प्लेयर में आपको यहाँ से मनदीप सिंह है, अनुकूल सुधाकर रॉय, जगदीश एंड डेविड वीजे है, उसके बाद में यहाँ से आ, क्या बोलते हैं उमेश यादव है, सुयाश शर्मा, लिटन दास, ये तो है नहीं, फर्ग्यूसन सऊदी और यहाँ से केजरोलिया। तो ये कुछ जो एक बेंच प्लेयर रहते हैं। अब इधर से क्या है कि पिछली बार सुयाश शर्मा को नहीं बुलाया गया क्योंकि दू, दूसरी टीम है वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट में थोड़ा सा कम खेलती थी, अच्छा नहीं खेलती थी, तो फिर इन्होंने क्या किया, अनुकूल सुधाकर रॉय को बुलाया और उन्होंने एक विकेट भी लिया, साथ ही साथ कुछ रन्स भी बना दिए थे। तो अब हो सकता है वापस से या तो अनुकूल सुधाकर रॉय को ले आएंगे या फिर सुयाश शर्मा को ले आएंगे। और सुयाश शर्मा का परफॉर्मेंस मैं बोलूँगा अच्छा ही रहा है अभी तक अगर देखा जाए तो, मतलब 3 1 0 2 1 2 रिसेंट फॉर्म ठीक है, एक दो मैच में हर कोई विकेट ले जाता है, वो कोई बड़ा दिक्कत थी नहीं यहाँ पर। तो देखते हैं किसको बुलाते हैं, अनुकूल सुधाकर रॉय, सुयाश शर्मा में से कोई एक आ सकता है यहाँ से एज एन इम्पैक्ट प्लेयर। बाकी अगर बात की जाए भाई पंजाब किंग्स की तरफ से प्लेइंग 11 की, तो यहाँ से क्या है, पंजाब किंग्स की तरफ से क्या रहता है आ, कि आपको यहाँ पर जो है शिखर धवन, प्रभसिमरन सिंह ओपन करते हुए दिख जाएंगे, ये इंपैक्ट प्लेयर में रहता है मोस्टली। उसके बाद मैथ्यू शॉर्ट है, Livingstone, Jitesh Sharma, Sam Curran, Shahrukh, Rishi Dhawan, Brar, Chahar और यहाँ से अर्शदीप सिंह।
बारहवां प्लेयर इनका कौन होता है, वो होता है यहाँ से नथन एलिस, ठीक है, जो अगर पहले बॉलिंग हुई तो प्लेइंग इलेवन में देखने को मिल जाएगा और बाद में बॉलिंग हुई तो फिर आपको एज एन इंपैक्ट आता हुआ दिखता है। ये पंजाब किंग्स की तरफ से पूरी एक प्लेइंग इलेवन है। अब अगर इसमें अपने इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात की जाए तो भाई कौन कौन बनता है, शिखर धवन ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनेगा, पिछले दो मैच से ठीक ठाक रन बना भी रहे, तीस और अट्ठाईस। उसके बाद में यहाँ से प्रभ सिमरन सिंह, थोड़ा देखो जैसा मैं बोला हिट और मिस टाइम टाइप है, दो मैच में जीरो पर आउट हुआ, फिर चार पर हुआ, फिर फोर्टी सिक्स, फिर ट्वेंटी सिक्स, फिर नौ, बयालीस और फिर वापस अब नौ रन ही बने। तो गुरबाज और ये दोनों एक तरीके से इक्वली मान सकते हो, बस गुरबाज को एक्सपीरियंस है, वो थोड़ा ज़्यादा बेहतर बैटर है यहाँ से प्रभ सिमरन सिंह से, तो इस वजह से बस उसको लेना है। बाकी यहाँ से मैथ्यू शॉर्ट है, सत्ताईस रन बना दिए थे, अब पकड़ लिया। साथ में अगर सामने अगर देखा जाए तो आज के लिए कौन रहेगा, वरुण चक्रवर्ती, सुयाश शर्मा रहेगा। हो सकता है मैथ्यू शॉर्ट फ्लॉप हो जाए, बट अगर भाई उनसे बचा, जैसे पिछले मैच में क्या था, एक और लेग स्पिनर था, उनसे बचा तो रन बना गया था ना, वैसा ही सीन है। मेरे को पेसर से ऐसा नहीं है कि आउट नहीं हो सकता, हो सकता है, बट जो ज़्यादा चांसेस है वो है लेग स्पिनर से आउट होने के, वो भी गुगली पर। तो अगर उनका खेला तो भाई आपको वापस से वो बीस पच्चीस रन देखने को मिल जाएंगे इसकी तरफ से। अब बहुत बड़ी इनिंग की उम्मीद तो मेरे को नहीं है, क्योंकि अभी तक खेली भी नहीं है। एक बार छत्तीस बना, एक बार चौंतीस बना, और यहाँ पिछले मैच में भी टच में दिख रहा था, बट वो बीस वाली बीस के बाद में आकर आउट हो गया वापस से, सत्ताईस ही बना पाया। लिविंगस्टन लास्ट मैच में बयासी बनाए गए, उससे पहले चालीस बनाए, फिर तेईस बनाए, तो धीरे धीरे फॉर्म में आता हुआ दिख रहा है, तोड़ सकता है इस वाले मैच में भी अच्छे से रन वगैरह बना सकता है, तो बिल्कुल लिविंगस्टन ले सकते हो, मस्त बनेगा अपने लिए। जितेश शर्मा है देखो एज अ विकेट कीपर, मैं अब अगर आपको दोनों पर ना लेना हो रिस्क कि भाई प्रभ सिमरन हिट और मिस भगाओ, रहमानुल्लाह गुरबाज चलता है नहीं चलता है हटाओ इसको। अगर सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट विकेट कीपर अभी के लिए कोई है पूरे ही आईपीएल में कि भाई जो हर मैच में आपको रन्स बनाते हुए दिख रहा है, वो है यहाँ से जितेश शर्मा। अब इनसे बड़ी इनिंग तो नहीं कह सकते कि भाई ये पचास साठ सत्तर वाले रन बना जाएगा, जो कि गुरबाज और प्रभ सिमरन बना सकते हैं, ठीक है, बट उनके साथ में वही है, वो एक रिस्क भी आता है। बट जितेश शर्मा क्या है, आपको हर मैच में अभी तक रन बनाता हुआ दिखा, हर मैच में। अगर मैं सिर्फ दो मैच छोड़ दूँ, ये चार और दो वाले, आपको हर मैच में इसकी तरफ से ना बीस से तीस के बीच में रन जो है देखने को मिल ही जाते हैं। मतलब कुल मिला के तीस चालीस फैंटेसी पॉइंट्स हर मैच में देखे जाते हैं जितेश शर्मा, और उसमें कैच वगैरह के ऐड कर दूँ तो वो एक फ़ायदा हो जाता है, जो कि गुरबाज के भी हो सकते हैं कैचेस वगैरह, बट प्रभ सिमरन वो फ़ायदा आपको नहीं देता। तो एक तो उसका वो एक बोल सकते हैं नुकसान हो गया उसको लेने का, तो ये है। तो अगर सबसे सेफ ही जाना हो तो फिर जितेश शर्मा ले लो। बाकी उसके बाद में सैम करन है यहाँ से जीरो विकेट के साथ में, बाकी उनतीस इक्कीस पचपन अभी के लिए परफॉर्मेंस सैम करन का ठीक रहा है, बिल्कुल ले सकते हो। शाहरुख खान ग्रैंड लीग के लिए ठीक है, एक में तेईस बना दिए थे, उसके बाद में वापस वो सिंगल डिजिट स्कोर चालू हो गया इनका। ऋषि धवन लास्ट मैच एक विकेट निकाले थे, हरप्रीत बरार के जीरो थे। बाकी राहुल चहर और अर्शदीप वो बॉलर हो सकते हैं जो आप यहाँ से ले सकते हो, या फिर अर्शदीप सिंह और नथन एलिस को आप यहाँ से जो है पिक करके चल सकते हो, ठीक है, ये दोनों हो सकते हैं। ऋषि धवन एग्जैक्टली मैं बोलूँगा कि रिस्की बनता है, हरप्रीत बरार का कुछ भरोसा नहीं, बॉलिंग कराए ना कराए, ठीक है। अगर वापस से वो हुआ कि भाई यहाँ से आपको आ, क्या बोलते हैं वेंकटेश अय्यर, उसके बाद में नीतीश राणा, फिर सुनील नारायण, तो मेरे को नहीं लगता फिर ये धवन जो है हरप्रीत बरार को बॉलिंग देगा, जैसे पहले सी एस के अगेंस्ट में नहीं दी थी, ठीक है, तो वो चीज़ हो सकती है। तो भाई सेफ जाने के लिए अर्शदीप और यहाँ से नथन एलिस के साथ में जा सकते हो। इवन राहुल चहर एक ऑप्शन है, बट अभी के लिए फॉर्म खराब है, बस इसलिए कंसिडर नहीं किया मैंने।
बेंच प्लेयर पर आ जाते हैं सीधा। आज के लिए मैं बोलूँ प्लेइंग इलेवन पर पूरा एकदम समझाने के लिए पूरा टाइम लगा दिया मैंने, नहीं। आ, बाकी बेंच प्लेयर की बात करें, कगिसो रबाडा, सिकंदर रजा, अथर टाइडे है, गुरनूर बरार सिंह है, एलिस आ जाएगा तो एलिस की फॉर्म आप देख सकते हैं यहाँ से। बाकी हरप्रीत सिंह है, राजपाक्षा, शिवम सिंह, कवेरप्पा राठी और यहाँ से बलतेज सिंह है। अब अगर एक दो डोमेस्टिक प्लेयर आपको बताऊँ जो खेलते हैं तो अच्छा कर सकते हैं, जिसमें कि एक तो नाम आता है बलतेज सिंह का, बढ़िया बॉलर है, एक नाम आता है यहाँ से कवेरप्पा सिंह का, जो खेलते हैं तो अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। बाकी तो पूरी टीम यहाँ से <laughs> पंजाब ने मैं बोलूँगा एक एक मैच सबको खिला ही दिया है, तो इनको भी क्यों छोड़ा जाए, आई थिंक मौका दे ही देना चाहिए किसी मैच में। वेन्यू स्टैट्स की बात की जाए तो कोलकाता ने 78 मैचेस इस ग्राउंड पर खेले, जिसमें उन्होंने भाई 46 जीते, 32 मैचेस वो हारे। वहीं पर अगर इनकी बात की जाए, इनका रिकॉर्ड कोलकाता में वन ऑफ द वर्स्ट है, मतलब सबसे ज़्यादा खराब रिकॉर्ड इन्हीं का है कोलकाता में। 11 मैचेस में 3 जीते हैं और 8 मैचेस ये यहाँ पर हार चुके हैं। वहीं आते हैं नेक्स्ट निकल कर भाई आपके कोलकाता के पिछले जो 3 मैचेस है उसमें क्या क्या हुआ है। ज़्यादा कॉमन प्लेयर नहीं है बट लेग स्पिनर जरूर आपको मैच में विकेट लेते हुए दिख जाता है। 29 अप्रैल 2023 यहाँ से गुरबाज के 81 थे, रसल ने बनाए 34, राणा, रसल और यहाँ से नारायण का एक एक विकेट था। 23 अप्रैल को मैच हुआ सीएसके वर्सेस केकेआर के बीच में, केकेआर चेज नहीं कर पाई। ऐसा रहता है कि 200 से ऊपर बन गया ना तो चेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है यहाँ पर। राणा 27, रोहित 61 और यहाँ से रिंकू सिंह ने उस मैच में बनाए 53। खिजरोलिया के 2 विकेट थे, एक वरुण और एक यहाँ से आपको श्रेयस शर्मा का विकेट देखने को मिल जाता है। अब वहीं पर 14 अप्रैल को मैच हुआ, एसआरएच ने 228 बनाए, देखो केकेआर चेज नहीं कर पाई। जगदीशन के 36, राणा के 75, रिंकू सिंह के 58। अब ना यहाँ पर आपको ज़्यादा कॉमन प्लेयर तो देखो देखने को मिलते नहीं है, सिर्फ एक रिंकू सिंह है जो इन दोनों मैचेस में चला है, बाकी तो बैटिंग में आपको तीनों ही मैच में अलग अलग प्लेयर परफॉर्म करता हुआ दिखा है, जो, जो हाईएस्ट रन स्कोरर है, जिसने कोई अच्छे रन बनाए। बाकी विकेट की बात करें तो रसल है और यहाँ से वरुण चक्रवर्ती, तो रसल और वरुण चक्रवर्ती विकेट में तो देखने को मिल जाते हैं। चलो अब आते हैं अपने बैटिंग सेक्शन के ऊपर। मैंने पंजाब की क्यों नहीं लिखे रिसेंट मैच, वो बहुत ज़्यादा पुराने थे और आपको पता है पंजाब जैसी टीम हर साल प्लेयर चेंज करते हैं तो कोई भी ऐसा कॉमन प्लेयर निकल कर आ नहीं रहा था। वेन्यू लीडर्स की बात करें अपने बैटिंग सेक्शन से तो भाई उसमें कौन कौन है, रसल है सबसे ऊपर तो 29 मैचेस में 746 रन है, 33 का एवरेज। राणा की बात करें 18 मैच में 557 और 32 का एवरेज है। सुनील नारायण को हटाई तो बहुत नीचे आता है बैटिंग ऑर्डर में आजकल। जगदीशन 7 मैच में 293, 58 का एवरेज है। और उसके बाद में शिखर धवन 12 मैच में 289 रन ही है मात्र, जिसमें कि उनका 26 का एवरेज है। शिखर धवन बहुत ज़्यादा नहीं चलता है देखो इस ग्राउंड पर। एक अगर आप वो 97 की इनिंग देखोगे तो बाकी के 11 जो मैचेज है उसमें कुल मिलाकर 190 के तकरीबन ही रन जो है शिखर धवन ने बनाए हैं। बाकी उसके बाद में अगर हम बॉलिंग सेक्शन देखते हैं तो सुनील नारायण 48 मैचेस में 59 विकेट्स है, रसल के 33 मैचेस में 32 विकेट्स है, उमेश यादव 27 मैच में 20 विकेट के साथ में और वरुण चक्रवर्ती 5 मैच में 7 विकेट के साथ में यहाँ पर, ठीक है। बाकी अब आते हैं नेक्स्ट निकल कर भाई अपना हेड टू हेड के ऊपर। 31 मैचेस हो चुके हैं, पंजाब बहुत पीछे है, बट पंजाब ने ये जो सीजन का एक मैच हुआ है वो यहाँ पर भाई जीत गए थे, ठीक है। जो दूसरा ही मैच हुआ था दोनों टीम के बीच में वो यहाँ से पंजाब ने जीत लिया था। बाकी आज के लिए मेरे, मेरे को जो लगता है जीतने के चांसेस कहीं ना कहीं 50-50 है, क्योंकि भाई टीम यहाँ से भी ठीक है, टीम यहाँ से भी ठीक है अगर देखा जाए तो।
बाकी उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट निकल कर किसके साथ में? अपना जो हेड टू हेड लीडर्स है आंद्रे रसल ग्यारह मैच में 366 रन है 36 का एवरेज है 33 वेन्यू पर था 36 हेड टू हेड में तो ओवरऑल अपना ठीक है रसल भैया। कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो रीजन बॉलिंग भी कराएगा साथ साथ बैटिंग से भी कुछ रन बना के देगा अभी हाल फ़िलहाल तो। सुनील नारायण नीचे ही है, उसके बाद में नीतीश राणा नौ मैच में एक सौ चौंतीस फोर्टीन का एवरेज है। नीतीश राणा काफ़ी हद तक फ्लॉप रहा है अभी तक बट इस सीजन में जो एक मैच हुआ है उसमें नीतीश राणा ने रन्स बना दिए थे। ठीक है, उसमें नीतीश राणा के रन्स भाई आए थे यहाँ से, तो हो सकता है ये वाला स्टैट्स यहाँ पर गलत भी हो जाए। उसके बाद में वेंकटेश अय्यर है, तीन मैच में 104, चौंतीस के एवरेज के साथ में। अब आते हैं अपने बॉलर सेक्शन के ऊपर। सुनील नारायण तेईस मैच में यहाँ से आपको तैंतीस विकेट के साथ में दिखता है। उमेश यादव ने बारह मैच में उन्नीस विकेट निकाले। तो उमेश यादव का परफॉर्मेंस एकदम बढ़िया रहा है, वह खेलने के चांस कम ही है क्योंकि राणा और वैभव अरोड़ा विकेट निकाल गए थे ना। बाकी रसल है दस मैच में चौदह विकेट के साथ में, अर्शदीप ने भी सात मैच में आठ विकेट निकाले और वरुण चक्रवर्ती छह मैच में पांच विकेट के साथ में। अब आ जाते हैं अपना इनिंग वाइज के ऊपर कि भाई आज के लिए जो इनिंग वाइज है वो क्या रहता है। देखो इनिंग वाइज की जब हम बात करते हैं, राणा आपको दिखता है कि भाई इस ग्राउंड पर कभी चला है कभी नहीं चला है, बट जो उसकी अच्छी इनिंग्स आई है ना वो सेकंड बैटिंग करते वक्त आई है, चेज करते वक्त आई है। और अगर हम हेड टू हेड में देखते हैं तो भाई राणा देखो पहले तो फ्लॉप ही रहा है, बाकी दो इनिंग है जिसमें एक में एक में चौबीस और एक में इकतीस बना रखे वो फर्स्ट और सेकंड दोनों में, तो वहाँ मैटर नहीं करता। बट वेन्यू देखते हैं तो मोस्टली सेकंड बैटिंग में थोड़ा ज़्यादा चला है। उसके बाद में रिंकू सिंह का देखते हैं तो भाई रिंकू सिंह अभी के लिए हाल फिलहाल तो इन तीन मैचेस को अगर मैं पिछले वालों को छोड़ दूँ तो हाल फिलहाल इस वेन्यू पर अच्छा कर रहा है और साथ साथ वेन्यू पर सिर्फ इसने चार ही बनाए थे। बाकी सुनील नारायण के विकेट्स की तरफ देखते हैं तो भाई पिछले छः मैचेस में से चार मैच में सुनील नारायण ने इस ग्राउंड पर विकेट निकाले हैं। उसके साथ ही साथ अगर हम हेड टू हेड की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको छः में से पाँच मैच में उसके जो विकेट्स है वो देखने को मिलते हैं। अब जहाँ पर ज़रूरत होगी फर्स्ट इनिंग में चलता है कि सेकंड में चलता है वहाँ मैं आपको बता दूंगा, अदरवाइज इनका आप सिर्फ एक तरीके से रिसेंट फॉर्म देख सकते हो कि भाई कैसा रहा है वेन्यू पर और टीम के अगेंस्ट में, क्योंकि हर प्लेयर फर्स्ट और सेकंड इनिंग अप्लाई नहीं होता है कि भाई हर प्लेयर के ऊपर ही हो कि ये फर्स्ट में चलेगा या सेकंड में चलेगा, ऐसा नहीं होता है। किसी किसी पर्टिकुलर प्लेयर का ऐसा बन जाता है रूटीन। बाकी रसल की बात करें, देखो इस वेन्यू पर रसल तीन रन बनाए, चौंतीस बनाए, नौ बनाए, अस्सी बनाए, कभी चलता है कभी नहीं चलता है। बट एक चीज़ और है कि जिसमें अगर बैटिंग से नहीं चला उसमें फिर वो विकेट निकाल जाता है। अब यहाँ पर तो आप दोनों में ही फ्लॉप रहा था, बट जहाँ पर बैटिंग से नहीं चला वहाँ पर बॉलिंग से अच्छा काम कर जाता है। उसके बाद में अगर हम हेड टू हेड देखें पैंतीस, सत्तर, चौबीस, पाँच और दस का स्कोर है, तो ओवरऑल यहाँ से रसल ठीक रहा है, ठीक है। उमेश यादव इस वेन्यू पर हाल फिलहाल तो फॉर्म थोड़ा ख़राब ही चल रहा था। बाकी अगर वेन्यू की बात, सॉरी हेड टू हेड की बात करें तो भाई तीन तीन चार चार विकेट यहाँ पर निकाल रखे हैं। तो एज अ सीवीसी अगर उमेश यादव ग्रैंड लीग में बिल्कुल सीवीसी कर सकते हो अगर खेलता है तो। उसके बाद में अगर हम देखें वरुण चक्रवर्ती इस वेन्यू पर चार मैचेस में चार में विकेट निकाले वरुण चक्रवर्ती ने। और उसके बाद में अगर हम हेड टू हेड देखते हैं तो भाई यहाँ पे भी पाँच में से चार बार वरुण चक्रवर्ती ने विकेट जो है निकाल रखे हैं। बाकी अब आते हैं पंजाब किंग्स के ऊपर, तो पंजाब किंग के ज़्यादा प्लेयर खेले नहीं है क्योंकि मोस्टली क्या है कि अलग अलग प्लेयर है या कुछ डोमेस्टिक प्लेयर है इनके, तो खेले हुए नहीं है कोलकाता में। सिर्फ एक शिखर धवन है जिनका फॉर्म, जिनका आपने क्या बोलते हैं एवरेज भी देखा था खराब ही था। बाकी उसके अलावा शिखर धवन ने दो तीन अच्छी इनिंग खेली है जो कि सेकंड बैटिंग करता है। और अगर हेड टू हेड की बात करूँ तो भाई यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग में चल गया, तो ओवरऑल शिखर धवन को आप ले सकते हो। हेड टू हेड का परफॉर्मेंस थोड़ा ज़्यादा ठीक है, वेन्यू पर तो खराब ही है। बाकी सैम करन खेला नहीं है हेड टू हेड में, तो विकेट वगैरह सैम करन ने छः में से तीन मैच में निकाले, तीन में नहीं निकाले। राहुल चहर एक मैच खेला है जिसमें उसने एक विकेट निकाला था। Head to head performance Rahul Chahar का बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता है। लास्ट टाइम भी जब खेला था तो एक विकेट आया था इसके हाथ में। बाकी ओवरऑल परफॉर्मेंस राहुल चहर का बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो अगर आप एज अ डिफरेंशियल पिक रखना चाहो तो रख सकते हो, बट एक रिस्क क्या रहेगा, सब ठीक है, वेन्यू पर भी विकेट है, एक मैच ही खेला है, हेड टू हेड में विकेट है, बट रिसेंट फॉर्म जो है, जो सबसे पहले अपन कंसिडर करते हैं टीम बनाते वक्त, वो थोड़ा सा खराब चल रहा है। उसमें मोस्टली मैचेस में अभी तक राहुल चहर विकेटलेस रहा है, किसी किसी मैच में वो एक विकेट उसने निकाला है। बाकी अर्शदीप सिंह है यहाँ से भाई जो ठीक कर लेता है, तीन एक एक तीन विकेट वगैरह सही निकाल रखे, ले सकते हो। बाकी राहुल चहर हुआ, ठीक है। उसके बाद में एक और प्लेयर जो मैंने आपको पीछे बताया था, इनको आप as a CVC Umesh Yadav और ये राहुल चहर, इनको आप एज अ सीवीसी कर सकते हो आपकी ग्रैंड लीग टीम में। अलग अलग टीम में करना है, ऐसा नहीं कि Umesh Yadav captain Rahul Chahar vice captain बना दिया, अलग अलग कॉम्बिनेशन में ट्राई करना है इनको। अगर उमेश यादव खेलता है तो बाकी राहुल चहर खेलेगा तो उसको तो कर ही लेना। प्लेयर बैटल की बात करें, शिखर धवन अगेंस्ट शार्दुल ठाकुर तीन बार आउट हो चुका है, वो भी 51 बॉल में। फर्ग्यूसन के अगेंस्ट में तीन बार आउट हुआ है। लास्ट टाइम इनको वरुण चक्रवर्ती ने आउट किया था 40 बॉल में तीन बार, और उसके बाद में सऊदी ने भी सैंतीस बॉल में दो बार आउट किया। लियम लिविंगस्टन अगेंस्ट फर्ग्यूसन सात बॉल में दो बार आउट हो चुका है। भानुका राजपक्षे अगेंस्ट लोकी फर्ग्यूसन तेरह बॉल में दो बार आउट हुआ है। हालांकि राजपक्षे यहाँ से खेलेगा नहीं, फर्ग्यूसन भी नहीं खेल रहा है। उसके बाद में नीतीश राणा जो अगेंस्ट राहुल चहर थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, उन्नीस बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। और Andre Russell against Sam Curran पंद्रह बॉल में दो बार आउट हुए, दो सौ के स्ट्राइक रेट से रन बनाए, बट ये भी ध्यान रखना। उसके बाद में आ जाते हैं अपनी टीम के ऊपर कि इतना कुछ जो जाना है, यहाँ से देखा है कि भाई कैसे वेन्यू पर है, कैसे हेड टू हेड है, तो इसके अकॉर्डिंग अब टीम भी देख लेते हैं क्या बननी चाहिए। ठीक है, टीम की जो हम बात करें तो मैंने रखा है गुरबाज को एज अ विकेट कीपर। अब फाइनल अपडेट क्या होगी, गुरबाज रखना है, प्रभसिमरन रखना है, जितेश शर्मा रखना है, वो बोलूँगा telegram Channel पर आपको मिल जाएगा, तो ज्वाइन करके रखना। ठीक है, इन्हीं कामों के लिए telegram Channel होता है, क्योंकि ये छोटी सी अपडेट फिर यूट्यूब पर नहीं दे पाएंगे ना डेडलाइन के टाइम पर, तो Telegram Channel इंपॉर्टेंट बनता है। बाकी बैटर सेक्शन में रिंकू सिंह है, शिखर धवन है, नीतीश राणा है मेरे पास में। आप चाहो तो ये रिंकू सिंह की जगह पर आप कोई भी प्लेयर ले सकते हो, यहाँ से ऑप्शन आपके पास में है। जैसे आपके पास में यहाँ से वेंकटेश अय्यर का ऑप्शन है, अगर आप उसको रखना चाहते हो तो रख सकते हो। बाकी लिविंगस्टन, शॉट, करण और मैंने यहाँ से रखा रसल को, अर्शदीप सिंह, नथन एलिस और वरुण चक्रवर्ती है। टीम जो है वो मैं बोलूँगा एक तरीके से बैलेंस टीम है यहाँ पर, ठीक है, कि भाई यहाँ से दो बॉलर हो गए रसल चक्रवर्ती, यहाँ से मैं बोलूँगा कि ऑलराउंडर ज़्यादा है टीम में, मोस्टली बॉलर तो उनके कुछ ज़्यादा काम के लिए पंजाब वालों के, बट ऑलराउंडर अच्छे हैं, जैसे शॉर्ट हो गया, लिविंगस्टन, सैम करन, अर्शदीप और एलिस मैंने एज अ मेन बॉलर रख लिया। चाहो तो एलिस की जगह पर आप यहाँ से किसी और के साथ में जा सकते हो कि वैभव अरोड़ा अगर आप पिक कर लो, या फिर आप हर्षित राणा पिक कर लो, वो एक ऑप्शन आपके पास में बचता है। भाई कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, कैप्टन क्या रसल को, वाइस कैप्टन क्या सैम करन को, वाइस कैप्टन के लिए एक अच्छा ऑप्शन यहाँ से लियम लिविंगस्टन भी बन जाता है अगर आप उसको रखना चाहो तो।
तो ये हो जाती है आज के लिए जो टीम एंड सब चीज़ है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, सब चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिलती है, तो मिस बिल्कुल नहीं करनी है। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।